नमस्कार। Mental Aptitude Test सीरीज की यह Part -2 वीडियो है। जिन परीक्षाओं में रीजनिंग अर्थात Mental Aptitude Test के प्रश्न आते हैं उन सभी परीक्षाओं के लिए यह उपयोगी है। पहला प्रश्न है, बाघ का हिरन से वही संबंध है जो बिल्ली का है। तो आ, बिल्ली का आ, किससे संबंध होगा? आप देखिए, बाघ हिरन को खाता है तो बिल्ली किसको खाता है? चूहा को खाता है। तो ये बिल्ली का संबंध चूहा से हो गया। प्रश्न संख्या 2 देखें, रांची और झारखंड में वही संबंध है जो उत्तर प्रदेश का। आप देखिए, रांची झारखंड की राजधानी है, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी कौन सी है? लखनऊ है। तो इसका आंसर होगा लखनऊ। प्रश्न संख्या 3, जापान टोक्यो तो अर्जेंटीना क्या होगा? तो देखिए, जापान की राजधानी है टोक्यो, तो फिर अर्जेंटीना की राजधानी है ब्यूनस आयर्स। ये 3 नंबर। अब चौथा नंबर प्रश्न देखें, लाल किला दिल्ली, अर्थात लाल किला दिल्ली में है, तो रेड स्क्वायर कहां है? मॉस्को में है। आ, ये पांचवा नंबर प्रश्न, असफाल्ट सड़क, तो दूध का क्या संबंध है? ये असफाल्ट से सड़क बनती है तो दूध से क्या बनता है? मक्खन बनता है। जिस प्रकार पोमो, पोमोलॉजी संबंधित है फलों से, उसी प्रकार बॉटनी किससे संबंधित है? तो ये पोमोलॉजी है, ये फलों के उपज से संबंधित होता है, तो बॉटनी पौधों से। शिकागो का संबंध अमेरिका से है, तो सिडनी का किससे होगा? स्पष्टतः ऑस्ट्रेलिया से। अब आठवां नंबर प्रश्न देखें, यदि बैट को 283 के रूप में कोड किया जाता है, कैट को 383 के रूप में कोड किया जाता है एवं ए आर ई को 801 के रूप में कोड किया जाता है, तो बेटर का कोड है। इस तरह के प्रश्नों को हम कैसे हल करते हैं, आइए देखते हैं।
आ, सभी कोड को हम लिखेंगे। बैट, तो इसका कोड है दो आठ तीन। इसके बाद है कैट, इसका यहां कोड दिया है तीन आठ तीन। और इसके बाद है ए आर ई, इसका कोड दिया गया है आठ शून्य एक। अब हमें चाहिए किसका? बेटर का, बेटर। तो अब देखिए बी के लिए क्या कोड है? दो, तो ये हो गया दो। ई के लिए वन और टी के लिए देखिए तीन है, तो ये तीन, ये तीन। और यहां ई के लिए क्या है? वन है। आर के लिए क्या है? शून्य। तो ये हमारा कोड आ गया दो एक तीन तीन एक शून्य। तो ये पहला वाला हुआ। ये कोड वाले जितने भी प्रश्न होंगे इसी तरह से आप हल करेंगे। जिस प्रकार क्रेमलिन संबंधित है मॉस्को से, ठीक उसी प्रकार बकिंघम, बकिंघम पैलेस संबंधित है लंदन से। सबमरीन बुशवेल, तो टेलीफोन किसने बनाया? ये जी का भी, जीके का भी प्रश्न हो सकता है, ग्राहम बेल में। अब क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, घड़ी में क्या देखी जाती है? समय। तो किलोग्राम का हम उपयोग कहां करते हैं? वजन निकालने में, वजन जानने में किसी भी चीज का। बारह नंबर प्रश्न है, रूफ फाउंडेशन पीक यानी छत, और छत से फिर बिल्कुल नीचे आ जा रहा है नींव, छत का नींव, तो शिखर का मैदान यही नीचे होगा, यहां पर जो इतना भी ऑप्शन दिया हुआ है। दांत कटकटाना, तो पत्तियां क्या करती हैं? खड़खड़ाना। अब चौथा, चौदहवां नंबर प्रश्न देखिए, फोर्टीन्थ, ए बी और ये एन ओ। देखिए ये लगातार लेटर है, ए के बाद बी आया, एन के बाद ओ आया, तो यहां एल के बाद एम है, तो ये लगातार कौन सा है? ओ के बाद एल तो नहीं होता है, के के बाद पी भी नहीं होता है, पी के बाद के नहीं होता है, तो ये वाई के बाद जेड होता है। तो ये हमारा आंसर होगा। फिफ्टींथ क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश शिमला। तो हम लोग जान रहे हैं हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला, तो पंजाब की राजधानी चंडीगढ़।
सिक्सटीन है इंक पेन, यानी कलम में स्याही का प्रयोग होता है। तो ग्रेफाइट कहाँ प्रयोग होता है? पेंसिल में। पेंसिल का जो लीड होता है वो ग्रेफाइट का होता है। दस्ताने हाथ, यानी दस्ताने हाथ में पहने जाते हैं, तो जुराबें यानी मोजा, सॉक्स, ये कहाँ पहने जाते हैं? पैर में। आ, ये एटीन्थ क्वेश्चन देखिए, बहुत आसान है। छह छत्तीस, यानी छह को हम छह बार गुना करते हैं तो हमारा छत्तीस आता है। तो ठीक इसी तरह से या इसके स्क्वायर भी कर सकते हैं, छह का वर्ग छत्तीस हो गया तो सात का वर्ग उनचास। अब यहां पर देखिए नाइनटीन्थ में डब्ल्यू ओ एल एफ और ये हो गया एफ एल ओ डब्ल्यू। देखिए ये उलट गया पूरा, है ना, इसको हम उलट दिए हैं। तो फिर लाइन को भी उल्टेंगे तो ये अंतिम से देखते हैं एन ओ आई एल, ये कौन सा है? पहला नंबर, ये हमारा हो गया। अब बीसवां नंबर प्रश्न देखिए, ट्वेंटिएथ, बहुत आसान है ये। चाचा किनको कहते हैं? पंडित जवाहरलाल नेहरू को। तो लौह पुरुष किसे कहेंगे? बिल्कुल स्पष्ट है, सरदार वल्लभ भाई पटेल। आ, इसके बाद हमने आ, यहाँ आंसर को एक जगह भी लिख दिया है ताकि आपको सुविधा हो। ये देखिए, आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें ताकि अगली जो भी वीडियो बने उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।